नमस्कार सिक्षार्थियों, आज हम राजनीती विज्ञान के एक महतपूर्ण विशय पर चर्चा करेंगे, जो है राज्ज। जब इससे पूर्व हम राजनीती विज्ञान के अर्थव परिभाशाओं को समझ रहे थे, तो बार बार राज्ज शब्द का प्रियोग हुआ था। राजनीति विज्ञान की परिभाशाओं में अनेक विद्वानों ने राज के अध्यन को ही राजनीति विज्ञान का केंद्री विशय बताया आज हम जानेंगे कि राज क्या है, अलग-लग विद्वानों ने राज को किस तरह परिभाशित किया है और राज किन-किन तत्वा से मिलकर बनता है प्राचीन समय से आज तक राजनितिक चिंतन का केंद्री विशय रहा है राज प्राचीन युनानी विचारक अरस्तु ने व्यक्तिकी कलपना राज के अंदर ही की है अब हम समझते हैं कि राज क्या है, मतलब इसका अर्थ क्या है यदि हम सामाने बोलचाल की भाशा में राज सब्द का प्रियोग करते हैं तो इसके अंतरगत विश्व के देसों जैसे भारत, चीन, अमेरिका आदि को लेते हैं वहीं संघात्मक शासन में सासन की इकाईयों के लिए भी राज शब्द का प्रियोग किया जाता है प्राचीन युनान में राज शब्द की जग्या पॉलिश सब्द का प्रियोग होता था पॉलिश का अर्थ होता था सिटी स्टेट यानी छोटे छोटे नगर राज आधुनिक रास्टी राज्जी का विकास पश्शिम में सोलवी शताब्दी से ही शुरू हो गया था प्रियावली ने अपने गरंत प्रिंस में लिखा है जहां व्यक्तियों पर शक्ती का प्रियोग किया जाता है वह राज्ज है बीसवी शताब्दी में देखें तो पूरा विस्व रास्ट राज्जों की जाल से घिर गया था एक तरीके से कहें कि पूरे विस्व में रास्ट राज्जों का जाल बिज गया था और आज राज्ज सस्था अपने आरंबिक रूपों से विक्सित होते हुए वर्तमान रास्ट राज्जी के रूप में पूरे उतकर्स पर पहुँची है वास्तों में राजी हमारे सामाजिक जीवन को व्यवस्तित करता है और शांतिस थापित करता है अब हम कुछ परिभासाओं के माध्यम से राजी को समझने की कोसिस करेंगे परंपरागत राजनीतिक सिध्धान के अंतरगत राजी की संकलपना को प्रमुख स्थान दिया गया है गैटल ने राजनीति को राजी का विज्ञान कहा है और गार्नर ने अपनी किताब पॉलिटिकल, साइन्स एंड गॉर्मेंट में राजनीति विज्ञान का आरंब और अंतर राजी को बताया है आधुनिक राजनीतिक सिध्धानति के अंतरगत राजी को बहुत महत्व दिया गया परंतो इसमें कई उतार चड़ावाए उदारवादी चिंतन के व्यवहरवादी उपागम के विद्वानों ने माना कि राजी की संकलपना को राजनीति से अलग किया जाना चाहिए पर पिछली कुछ दसकों में उदारवादी विचारक भी राजी की संकल्पना को राजनितिक सिध्धान्त और तुलनात्मक राजनिति के शेत्र में फिर इस्थान देने लगे हैं प्राचीन युनानी राजनितिक दार्शनिक राजी शब्द का प्रियोग पूरे समाज के संगठन के लिए करते थे सबसे पहले मैक्यावली ने सोलवी शताब्दी के शुरुवात में अपनी पुस्तक प्रिंस में राजी शब्द का प्रियोग किया है और राजी की परिभासा ऐसे सत्ता के रूप में की जो मनुस्य के उपर शक्ति का प्रियोग करती है जर्मन समाज विज्ञानी मैक्स वेवर राजी को ऐसा मानो समुदाई मानते हैं जो एक निश्चित भूभाग में भौतिक बलके विदिसम्मत प्रियोग का एकाधिकार का दावा करता है मैकाईवर ने सोसाइटी एन इंट्रोडेक्शन एनलेसिस में लिखा है कि राज बाकी असोसियेशन से इस आधार पर अलग है क्योंकि इसमें बल प्रियोग की अन्तिम शक्ति नहीत होती है लास की तर्क देते हैं कि बाकी संगठन स्वैचिक होते हैं वे व्यक्ति को तभी तक बात पाते हैं जब व्यक्ति अपनी पसंद से उसका सदसे बनता है परंतु किसी राज में रहने वाले व्यक्ति के लिए उसके आदेसों का पालन करना कानुली रूप से जरूरी हो जाता है अन्य सभी समुहों की तुलना में राज की सर्वोचिता ही उसकी प्रमुक विसेशता है फेडरिक M. वाटकिन्स ने राज की परिभासा मानो समाज के उस हिस्से के रूप में की है जो भौगोलिक सीमाओं से घिरा होता है और किसी भी प्रभुसत्ता धारी के प्रती समान रूप से आग्या पालन के कारण एकता के सूत्र में बधा रहता है वाटकिन्स ने प्रभुसत्ता पर विसेश बल दिया है या सर्वोच विधाई सत्ता का लक्षण है जिसके निर्णय अंतिम होते हैं अनिस सब मानो संगठनों की तुलना में राज की प्रमुक पहचानिया है कि इसके आदे सर्वोच होते हैं अरस्तु के अनुसार राज परिवारों और गाउं का एक संग है जिसके अंत में एक आदर्स और आत्म निर्भर जीवन जीना होता है जिसका अर्थ है एक खुसहाल और सम्मानजनक जीवन राजनीती विज्ञान के अंतरगत राज जी की एक विस्तित परिभाशा फिल्मोर ने दी है यह परिभाशा बहुत व्यापक परिभाशा है फिल्मोर ने की जो परिभाशा है उसमें उन्होंने लिखा है परिभाशा है यह एक विस्तित परिभाशा है जो पूरी तरीकी से राज का वर्णन करती है कि राज में एक territory होगी उसमें एक organized government होगी लोग common laws के थुरू बधे होंगे और राज की एक independent sovereignty होगी एक स्वतंति संप्रभूता होगी और वो अपनी boundary के अंतरगत जितनी भी चीज़ें आती हैं उसको control कर सकता है नियंत्रित कर सकता है और वो अपने international relation बनाने के लिए भी शक्षम होगा तो इस तरीके से राज की विभिन परिभाशाएं दी गई हैं और अब हम आते हैं कि राज किन मूल तत्वों से मिलकर के बनता है राज के चार मूल तत्व हैं जनसंख्या, भूभाग, संप्रभूता और सरकार जनसंख्या, जनसंख्या के बिना किसी भी राज की कलपना नहीं की जा सकती है प्राचीन समय में छोटे छोटे नगर राज्यों होते थे, ट्राइबल स्टेट्स होते थे, जिनकी जनसंख्या बहुत कम होती थी जैसे कि हम देखते हैं कि जो ग्रीक फिलोसफर हैं उन्होंने बहुत कम जो जनसंक्या है उन राज्यों की कलपना की है प्लैटो ने अपनी पुस्तक लौ में जो जनसंक्या निशित की है वो है 5040 वही रूसों ने जो जनसंक्या है उसका आइडल नंबर बताया है 10,000 यह कोई hard and fast rule नहीं है कि किसी भी राज्य की जनसंक्या कितनी होनी चाहिए अभी भी हम बरतमान में भी देखते हैं कई राज्यों की जनसंक्या बहुत कम है और वहीं बहुत अधिक जनसंक्या वाले जो राज्य हैं वो भी हमें देखने को मिलते हैं जनसंख्या की तरह ही राजी के लिए निशित भूभाग भी बहुत आवशक है जिसमें वो जनसंख्या निवास करती है क्योंकि भूभाग ही राजी को resources प्रदान करता है जिसके अंतरगत नदियां, जंगल, समंदर वाला छेत्र और जितने भी resources हैं वो भूभाग के अंतरग ही राजी को मिलते हैं इसके अलावा सरकार और प्रभुसत्ता बहुत महत्पूर्ण है राजी के निर्मान के लिए इन दो विशयों पर सरकार और प्रभुसत्ता क्योंकि एक विस्तृत विशय हैं इस पे हम अलग से एक व्याख्यान देंगे आज का जो व्याख्यान है उस झाल झाल